भगवान श्री कृष्ण के जन्म और उनकी लीलाओं से तो हम सभी वाकिफ हैं। श्री कृष्ण के बारे में कहा जाता है कि वे भगवान विष्णु के अवतार थे। भगवत गीता के अनुसार श्री कृष्ण का इस धरती पर अवतार द्वापर युग में हुआ था और ऐसा कहा जाता है कि उस युग में चारों ओर पाप कृत्य हो रहे थे और धर्म के नाम की कोई चीज़ जमीन पर नहीं रह गई थी, इसलिए भगवान विष्णु ने स्वयं कृष्ण के रूप में अवतार लिया जिससे कि धर्म की पुनर्स्थापना हो सके। खैर, ये तो थी कृष्णा के जन्म की कहानी, लेकिन क्या आप जानते हैं भगवान श्री कृष्ण ने मानव शरीर को कब त्यागा था? अगर आप नहीं जानते तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं krishana ki mrityu का राज। भारत का सबसे बड़ा तीर्थ स्थान जगन्नाथपुरी है, krishana ki mrityu का राज। जी हाँ दोस्तों, यह हिंदू धर्म के चार धामों में से एक है और कहा जाता है कि भगवान विष्णु यहाँ पर साक्षात विराजमान है और यहीं पर श्री krishana ki mrityu से जुड़ा राज। कहा जाता है कि जब भगवान कृष्णा ने धरती पर जन्म लिया था तो उनकी शक्ति तो अलौकिक थी, लेकिन शरीर तो मानव का ही था और जो नश्वर होता है वो एक ना एक दिन उस शरीर को त्यागना ही पड़ता है। जब भगवान कृष्णा की लीला समाप्त हुई तो वे धरती पर अपने इस अवतार और देह को छोड़कर अपने स्वधाम चले गए थे। पांडवों ने उनकी देह का अंतिम संस्कार किया और इस दौरान उनका पूरा शरीर तो जलकर नष्ट हो गया, लेकिन उनका दिल जलता ही रहा। पांडवों ने इस जलते हुए दिल को जल में प्रवाहित कर दिया, तब यह लट्ठे के रूप में परिवर्तित हो गया और वह लट्ठा राजा इंद्रुयम को मिल गया था। उनकी आस्था भगवान जगन्नाथ में थी और वे उस लट्ठे को ले आए और भगवान जगन्नाथ की मूर्ति के अंदर स्थापित कर दिया। ये है krishana ki mrityu का राज। ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि भगवान कृष्णा का वो अंश तब से वहीं पर है। हालांकि हर बारह वर्ष के बाद मूर्ति बदली जाती है, लेकिन वो अंश अपरिवर्तित ही रहता है। दोस्तों उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये जानकारी आपको अगर जरा सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और ऐसे ही नॉलेजफुल और हिंदी में व्लॉग्स हमारे चैनल पे देखने के लिए Local Journey YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को जरूर चालू कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।